आप सब लोगों को मेरा नमस्कार सब को मेरा प्रणाम हम सब लोग देख रहे हैं कि हमारी अर्थवेवस्था भारती अर्थवेवस्था की स्थिती बहुत अच्छी नहीं है भारती अर्थवेवस्था काफी नाजब दोर से गुजर रही है हम सब लोग देख रहे हैं कि किस तरह से डॉलर के मुकाबले में रुपया दिन प्रते दिन कमजोर होता जा रहा है और इन सब चीजों की मार हमारे देश के एक आम आदमी को भुगतनी पड़ती है ऐसा क्यों है कि आज भी भारत एक विकास शील देश है 75 साल हो गया जादी को आज भी विकास शील देश गरीब देश माना जाता है हम सब चाहते हैं कि भारत विक्सित देश बने हम सब चाहते हैं कि भारत अमीर देश बने और हम सब चाहते हैं कि हर भारतवासी भारत का हर परिवार अमीर परिवार बने इसके लिए बहुत सारे कदम उठाने की जरूरत है बहुत सारे स्टेप्स लेने की बहुत सारे अफर्ट्स करने की जरूरत है हमें बड़ी संख्या में स्कूल खोलने हैं हमें बड़ी संख्या में अस्पिताल बनाने है हमें बड़ी संख्या में बहुत बड़े स्तर के उपर बिजली का सडकों का इन्फरसेक्चर को तयार करना है लेकिन एफर्ट्स तभी फलीबूत होते हैं जब हमारे उपर देवी देवताओं का आशिरवाद होता है एफर्ट्स करने चाहिए हम सब लोग अपनी अपनी जिन्दगी में एफर्ट्स करते हैं लेकिन हम कई बार देखते हैं कि एफर्ट्स कर रहे हैं एफर्ट्स कर रहे हैं नतीजे नहीं आ रहे उस वक्त लगता है कि अगर देवी देवताओं का आशिर्वाद हो तो एफर्ट्स फलिभूत होने लगते हैं एफर्ट्स के नतीज़ा आने लगते हैं परसो दिवाली थी दिवाली पे हम सब लोगों ने अपने अपने घर पे श्री गनेश जी और श्री लक्षमी जी का पूजन किया हम सब लोगों ने भगवान से सुख शान्ती की प्रार्थना की हम सब लोगों ने अपने अपने परिवार के लिए देश की सम्रिधी के लिए प्रार्थना की हम ये भी देखते हैं कि जितने बिजनस करते हैं, व्यपारी हैं, इंडस्ट्रिलिस्क्स हैं सब लोग अपने अपने यहां अपने कमरे में ज़रूर लक्षमी जी की और गनेश जी की मूर्ति लगा के रखते हैं और रोज सुबह काम शुरू करने के पहले उनकी पूजा करते हैं आज मेरी केंद्र सरकार से प्रधानमंत्री जी से अपील है भारतिय करेंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो वैसे ही रहनी चाहिए लेकिन दूसरी तरफ श्री गनेश जी की और श्री लक्षमी जी की तस्वीर भारतिय करेंसी के उपर लगाई जाए जैसा मैंने कहा कि हमें अपनी अर्थवेवस्था को सुधारने के लिए भारत को आगे तरक्की देने के लिए बहुत सार एफ़र्ट्स की जरूरत है लेकिन उसके साथ साथ देवी देवताओं के आशिरवाद की भी जरूरत है अगर भारत्य करंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो as it is रहे दूसरी तरफ अगर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर होगी तो इससे पूरे देश को उनका आशिरवाद मिलेगा लक्षमी जी को समरिधी की देवी माना गया है गनेश जी जितने विघन होते हैं उनको हरने वाला उनको देवता माना गया है विघन दूर करने वाला देवता माना गया है तो उन दोनों की तस्वीरें उसके उपर लगनी चाहिए हम यह नहीं कहा रहें कि सारे नोट बदले जाएं लेकिन जितने fresh notes छपते हैं अभी जो notes हैं वो as it is रहें लेकिन जो हर महीने fresh notes छपते हैं वो fresh notes के उपर यह शुरुआत की जा सकती है और धीरे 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 करते करते circulation में काफी मात्रा में यह वाले नहीं note आ जाएंगे इंडोनेशिया एक Muslim country है 85% से जादा उनकी अबादी मुस्लिम है 2% से कम हिंदू हैं वहाँ पे लेकिन उन्होंने भी अपने note के उपर गनेश जी की तस्वीर शापी हुई है तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत एहम कदम है जो कि केंदर सरकार को उठाना चाहिए आज मैं आप सब लोगों के माध्यम से मीडिया के माध्यम से इस देश के 130 करोड़ लोगों की तरफ से केंदर सरकार से और माननीय प्रधानमंत्री जी से अपील करता हूँ कि भारत्य करेंसी के उपर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर लगाई जाए अगर इस पर कोई प्रशन है आपके तो अभी परसों दिवाली का जब पूजन कर रहे थे तो उस वक्त मन के अंदर एक भाव आया उस वक्त मन के अंदर एक बहुत स्ट्रॉंग भाव आया कि अगर भारत्य कररेंसी के अपर ऐसा हो हम सब लोग पूजन करते हैं सब लोग भाव से पूजन करते हैं तो अगर भारत्य करेंसी के अपर भी ये हो मैं ये ने क Gallery चार रहे हैं करने से मात्र से केवल अर्थ्य विस्तासुदरीगी बहुत सारे efforts करने की जरूरत है लेकिन वो एफ़र्ट तब फली भूत होते हैं जब देवी दिवताओं का आशिरवाद होता है जैसा मैंने का कि हम किसी के खिलाफ नहीं बोल रहे हम यह नहीं कह रहे हैं इसको हटाओ उसको रखो उसको हटाओ किसी के भी खिलाफ नहीं है और जब इंडोनेशिया कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं इसमें किसी को अपत्ती होनी नहीं चाहिए और सबकी समरिधी की बात हो रही है सबकी संपन्नता की बात हो रही है पूरी देश की संपन्नता की बात हो जैसा मैंने कहा कि अगर इंडोनेशिया कर सकता है इंडोनेशिया ने भी श्री गनेश जी को चुना तो हम भी कर सकते हैं हमारे देश में भी हो सकता है और लक्षमी जी के साथ लक्षमी जी एक ऐसी देवी हैं जिनको समरिध्धी और संपन्यता की देवी माना गया है आरूप लगाने वाले तो सौ आरूप लगाएंगे आरूप लगाने दीजिये लेकिन मुझे लगता है कि आप किसी से भी बात कर लीजे मैंने पिछले कुछ दिनों में कई लोगों से बात की सब लोगों को लगा कि ये बहुत अच्छा इडिया और ये होना चाहिए मैं कल परसो में उनको एक चिठी लिखूँगा कलिया परसो और उस चिठी के माध्यम से भी मैं उनसे अपील करूँगा हम पूरी तरह से तयार हैं और इन लोगोंने जितने भी एफर्ट्स किये चुनाव टालने के गलत तरीके से इन्होंने डिलिमिटेशन किया बता रहे हैं इस तरह से कर दिया कि बीजेपी का एरिया एक साथ कर दिया दूसरे वोट एक साथ कर दिया जो मर्जी कर ले है लेकिन दिल्ली की जंता इनको नकारने वाली है ये लोग बहुत सारी कोशिशे करेंगे जो भी असुरी शक्तियां होती है वो सच को दबाने के लिए इमांदारी को दबाने के लिए पूरी कोशिश करती है ये सब जैसे मैंने कहा ये सब असुरी शक्तियां हैं जो हमारे खिलाफ एकटी हो गई हैं और ये जितना मर्जी कुछ कर ले ये जनता को दबा नहीं सकती जनता की आवाज है जनता दिली की जनता ने देखा की आम आदमी पार्टी को स्कूलों की जिम्मेदारी दी इनोंने स्कूल अच्छे कर दी है आम आदमी पार्टी को अस्पतारों की जिम्मेदारी दी इनोंने अस्पतार अच्छे कर दी है तो अब दिली की जनता कह रही है एक बार इनको सफाई की भी जिम्मेदारी देंगे हम तो जनता मन बना चुकी है ये जो हमर जी कर ले जनता की इच्छा को नहीं दबा सकते दिल्ली के लोगों ने पिछले कुछ सालों में प्रदूशन के उपर काफी काम किया है, काफी मेहनत किया है, उसकी वज़े से प्रदूशन में गिरावट आई है, यह अच्छी बात है, प्रदूशन बढ़ा नहीं है, अक्सर देखा गया कि जैसे जैसे विकास होता है वैसे प्रदूशन बढ़ता जाता है, जादा वहिकल जाते हैं सडक पे, और प्रदूशन बढ़ता है, लेकिन दिल्ली में प्रदूशन बढ़ने की वज़ाए कम होने लगा है, यह यह दिखाता है कि हमारे अफर्ट्स सही दिशा में हैं, उन अफर्ट्स में और तेजी करने की जनता चुनाव लड़ेगी आप देखिएगा दिल्ली की जनता इधर चुनाव लड़ेगी और गुजरात की जनता उधर चुनाव लड़ेगी इधर दिल्ली की जनता इनके 15 साल के कुशासन से दुखी है उधर गुजरात की जनता इनके 27 साल के कुशासन से दुखी है अगर मैं आपसे पूछ हूँ आप इनसे पूछ लिजेगा ये भी PC करते हैं रोज कि 15 साल के शासन में बीजेपी ने MCD में एक काम करा हूँ इनोंने मैं चैलेंज करता हूँ आज एक अच्छा काम गिना दें कि हमने 15 साल में ये एक अच्छा काम करा है एक काम भारती जनता पार्टी 15 साल से दिल्ली नगर निगम में काम कर रही है एक काम गिना दें जो इनोंने अच्छा किया गुजरात में 27 साल से काम कर रहे हैं एक काम गिना दें जो इनोंने अच्छा किया और आम आदमी पार्टी ने 7 साल में क्या अच्छे काम किया बाहर सड़क पे चले जाना किसी आदमी से पूछ लेना केजरी वालने के वो आपको गिना देगा